सबसे पहले आपको बहुत बहुत साधु आद आपकी टीम को साधु आद कि शाष्वत पावन भूमी आयोध्या का आप दर्शन गर बैठे करार दूसरी एक बात में बताना चाहूंगा अम इस शाजी ने बहुत बढ़िया आज में तारीफ करता हूं की जब अधनब जी उनक करना चाहिए तुछ आदमियों का आज उन्होंने बहुत अच्छी बात कई आप जो करें आयोध्या के लोग पूच रहे हैं बाजपा पूच रहे हैं देगे आचारे चानक्य की बात में कर रहा हूं आर चारे चानक्या ने मैंने आपको कई बार पहले भी टीवी डिवेट करें तंब का कि उन्होंने काने में कार गिकारर मन शुद्द है आतरा है जिसका मन करें का खाल करें किसिका इंद 1 जिक अधर आठक गरने की है घए जो नरे, भी घूर मन, करेई पहले कोसिके घडगे कि है जैसे चाहे जैसे करो यह बहुत खतरनाइक सोच है देश के लिए आपने देखा राईूल गांधी वहां से पर्चा क्यों नहीं ब変 रहे हैं, conference list declare क्यों नहीं कर रही, conference ये क्यों नहीं कर रहीffen बहीं, 10 साल से आप स cast ciudad में आप अपनी बात करो, कांगरेस अगर कर रही होती, मेहनत कर रही होती, तो सत्ता में कांगरेस होती है, आप कैसे आते हैं, लेकिन फिर भी, आज दस साल बाद भी नहीं मान रहे हैं, तो यह मेरे को, यह जो खतरनाक सोच इनकी है, यह समाज के लिए, राजनितिक वेवस्ता के लिए बड़ी गलत, इसको रोकना बहुत आवशकता है, बहुत आवश्यक है, जी, मतला परूंधी आप यह कह रहे हैं, और जो जांत तक यह बात कर रहे थे, मंगल सूत्र, पुरी जनता सूत्र का पाठ भी करेगी और इनके सूत्र भी बांदेगी, क्योंकि इनों ने जनता को कि जिस प्रकार से मानसी कारतीर हुए उसे प्रताडित क्या है, वो बर्यादा पुर्शोतम स्री राम की सूत नहीं है, आप अपनी चिंता कीजिए, आप यह डिसाइड नहीं कर करने के लिए जाएगा चुनाव है आपके नेता और आप लोग सिर्फ चुनाव की वज़े से राम मंदल जा रहे हैं इसलिए इसकाल आधा धूरा इस साल उसका उद्गाटन कर दिया मंदल तो पूरा भी नहीं हुआ अभी पर तुब ये लोगा गया। तो कभी राम मंदिर जाएंगे नहीं, उर्ट का कारण है इनका जो जिहादी मेंफेस्टो है, उसमें बड़ा सपस्टा से उन्होंने लगा है कि हम देश के अंदर परसनल लाउ, मतलब शरीयत लाउ वापस लेकर आएंगे, और शरीयत लाउ के अंदर मुसलमान धरम के अलवा सबस्टा से रिखा है कि Congress will ensure that every citizen minorities have the freedom of choice of dress, food, language and personal laws, तो पस्टल लाउ मतलब शरीयत लाउ, तो इनसे पेक्षा करना कि भगवान राम के जर्शन करने, जब भगवान रामलला के जर्शन करने मंदिर जाएंगे, ये बड़ी बहुत दूर की बात है, ठीक है, ठीक है, आर्पी करना करें, तो उससे पहले दर्शन करने के लिए जाएंगे दर्शन, तो छोड़िए, समाजवादी पार्टी के नेता तो डिबेट में भी पार्ट नहीं लेतने, अगर आप राम मंदिर का मुद्दा रख लीजे या बात कर लीजे उनसे तो, इतना क्यू डर है, इतना क्य अपनी माँ के टाम में गए, उसके बाद उन्होंने कोई करम कांड़ों कोई, चार एकड़ के मकाम में अपनी माँ को नी रख पाए, देखिए, मैं आपको बताता हूँ किसी ने स्वर्गिये मुलायम सिंग लीकी ब्रत्यू के बाद सवाल कड़े किये थे, कि आपने क्या करम कांड़ अपनाए, आपने क्या नियम फॉलो किये, सर किसी ने पूछा था ये, नहीं मैं सर मैं स्पोक्स पोसर नहीं बन रही हूँ, लेकिन अगर अगर आप किसी के व्यक्ति गात जिन दिदद्की में इंटर प्यार करेंगे, सवाल पूछेंगे तो मैं भी पूछूंगी, आप से, लिग के लिए, तो दर्शन करने से परेस हैं पर अपनी माँ के साथ उन्होंने करम कांड़ उनका क्यों नीं किया, और को नए किया पने तूनावी हिंदू और 38% मैं इस पर जवाब लेती है आप लोगों से लेकिन अर्पिसिंग से रेक्शन रही है उनकी बाते वो क्या में वो क्या कहने मैं यह समझ रही है यह क्या कहने मैं उसको समझ रही हूं यह बहुत बड़ी दिकत है यह बहुत बड़ी प्रॉब्लम है दीपक जी गलत बात है यह गलत बात है कल भी राहूल गांदी ने जैसे शब्दों का इस्तमाल किया उस पर भी आपती थी सर कल भी राहूल गांदी ने दर्शन के लिए आस्था के लिए या दर्शन का जो विडियो चार मैंने पहले सामने आया उस पर सवाल खड़ी किया सर उस पर भी आपती थी और आज आप जो कह रहे है उस पर भी आपती है मुझे अभी वरुन जी ने भी का है जैसे आपको करता है और जब मोका आएगा सब जाएंगे चुनाव के समय में नहीं जा रहे हैं तो पुजारी और लोग उनकी इंतियार नहीं करते हैं लोग राम के दर्शन करने के लिए भगवान के दर्शन यहां पर सारे पुजारी वो ऐसे की जैसे राम होगे नरंदर मोदी आपने जो सवाल पूछाना उनकी मापर में उस पर आरप सिंग से रियक्शन लोगे फिर सौरब दूबे आरप सिंग दिये बताई बीस से कर जवाब देजे पर दूबे आरप दूबे जल्दी से ने मुझे नहीं पता था कि वरण जी कॉंग्रस में मुझे पिछे तुन बदल का वरण जी कॉंग्रस चौड़ चुके मैं तो क्या जो क्योंग्रस के और सपा के मैं तो कहा और वपक्षी दिलों के परवक्षाओं की जो सोच है वो पनलक्षित करती है कि किस घटिया पन तक जा सकते हैं वो वो नीजी कर्म काड़नों पर किस पकार से प्रच्छा उठाते हैं देखता है आपनी आस्था है आप क्यों सवाल पूछ रहें एक लाइन लिखी है ने कि अग्या बिनु पैसा रहें बिना हनुमान जी की आज्ञा से भगवान राम के दर्चन मिलते भी नहीं है और हनुमान जी आज्ञा भी उनी को देते हैं जिनका बन पवित्र होता है जिनके मन में जो है हिंदूों को ले करके वो जो हिंदूों का दुसपरचार करने वाले लोग हैं जो सनातन के किलाब बोलने वाले हैं उनको भगवान राम के दिब्ध दर्चन भी प्रापत नहीं होते लेकिन मैं एक बात कह रहा हूँ सब यंते हैं दो